कि जैहिंद कि ठंधा लग रहा है ना और लगेगा कि एसाव कल हो चुका था नेचुरल नंबर इंटीजर होल नंबर इसाव कौपी कलम लाए है ना आज लिखना स्टार्ट करना थोड़ा सा कल वाले बात को समझना सबसे पहले बताया कि नंबर को कौन सा नंबर एक है कॉंप एक ग्यूंबर संबदा है कि इसे एक रेसंाल आ ओर ईयूल यू इंटीजर आर डेस्सटोम लाइगा अर्टेसिमल में कोंपर ऐtime कों से आईगा तर्मिनेटींग डेसिमल औरर रीपिटिness नटा तर्मिनेटिन ननेंटीन्टीटिक इसमumu आएगा ईerge रिसमल नेंबर में ही कि ईडिंग डाल तो पर नमबर सिस्टम सा सीस्टम नमबर सिस्टम घ्र कर एक होता है नमबर और यह होता है क्या डीजित रडीजित कहां से कहां तक न опас है पता है इस हो जीरो से लेकर जीरो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और एक नो जैसे अलफा बेट कितने होते हैं 26 और वही 26 अलफा बेट मिलकर बढ़ होगा बढ़ के बाद संटेंस होगा बहुत सारा लिखने के लिए एसे जड़ी तक उप्यों करते हैं इसी में कोई भी संख्या को लिखने के लिए डीजिट का परियोग करते हैं अट डीजिट का हिंदी क्या होता हिंदी भी गायव है डीजिट का मतलब क्या है अंक डीजिट कहां से कहां होगा जीरो से लेकर कोई भी संख्या को लिखने के लिए यही दस डीजिट कितने होते हैं दस नो नहीं कहां से हु 6 तक तब यह हो गया जीरो से लेकर 9 तक total 10 digit कोई पूचेगा लिखेंगा लिखेंगे जाकर नमबर है बताएं तो हम कहेंगे digit भी है और एक आंग की संख्या है ना ओन डिजिट के नमबर साथ को डिजिट भी कहेंगे और साथ को नमबर भी कहेंगे डीजिट साथ है नंबर कहेंगे तो कहेंगे एक अंको की संख्या है लेकिन 27 या 29 लिख दिए ये 29 डीजिट में आया नहीं अब ये 29 हो गया नंबर अग कितने अंको की संख्या है दो अंको के संख्या लिख दिए 528 ये डीजिट है नहीं ये क्या है नंबर है और नंबर कितन तो अंकों का तीन अंक सब किलियर है ना ऐसे आगे बढ़ता चलेगा और सबसे छोटा संख्या नेचूरल नंबर एक हो गया नंबर कहा समझना नेचूरल नंबर इंटीजर कह दिया तो छोटा हम लोग नहीं निकालेंगे माइनस अनम तक चला जाएगा तो संख्या एक दो अंक वाले कितना हो गया आगे बढ़ता जाएगा ना तब से छोटा संख्या पुछेगा कि एक अंकों की सबसे छोटी संख्या प्राकिर्तिक में एक और एक अंके सबसे बड़ी संख्या कौन सा हुआ नौ दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या निनानवे और दो अंकों की सबसे छोटी संख्या जस अपने आप में गुरबानवित म automobile न कि याद है और तीन अंकवाले यह है आपको डिजिट और एक नंबर है तो नंबर और डिजिट में फार्क समझ में आगिया न डिजिट जीरो से लेकर कहा तक हुआ नो तक और नंबर तो जितना डिजिट का एंस डिजिट तक नंबर लिख सकते हैं इस संख्याये हैं हेडिंग डालिए classification of number classification of number संख्यायों का बर्गी करन classification of number classification of English लिखा रहा था सही न C classification है न सही classification of number अगर गरवर भी आश्पेलिंग में होगा तो सुधात कर ले ना मन ही मन क्योंकि आप लोग का English सही है न आप लोग का English सही हो गया classification of number संख्यायों का बर्गी करन संख्या को हम लोग बाटे तो सबसे पहले कौंसा नंबर में बाटे हैं complex number सबसे पहले लिखेंगे complex और complex number का हिंदी क्या है समीश्र संख्या समीश्र संख्या complex number को कितने पार्ट में बाटे हैं दो एक हो गया real number और एक हो गया imaginary real number का मतलब बास्तबिक संख्या और imaginary number का मतलब तब बास्तबिक संख्या हो गया और एक हो गया imaginary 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 number कालपनिक संख्या जो कलपना में हो कभी बास्तबिक नहीं हो बास्तविक में तो यह बास्तव में जो कल्पनाओं में हो बैठे बैठे कुछ भी कल्पना कर सकते हैं कल्पना कर लिए कि कास भारत का राष्ट पती होते यह राष्ट पती बने हुए हैं तो कल्पना करना बास्तव में है नहीं जो number lines पर दरसाया जाता है, उस सब को हम real number कहेंगे, यह आपको number line है, यहाँ 0 है, 0 से दाइं और जाएंगे, तर सब मान positive में अनन तक चलेगा, और बाइं और आएंगे, तर सब मान negative में, तो कोई भी संख्या को इस number line पर दरसा दिये, वो सब ही संख्या क्या होते हैं, real number, और जो संख्या को हम नहीं number line पर दरसाएंगे, वो क्या होगा, imaginary, काल्पनिक संख्या imaginary और imaginary नमबर को किसे से सुचित करते हैं, I से, और I को क्या कहते हैं, I ओटा, कि I से सुचित करेंगे, और I बरावर होता है, root under का minus, अस्वाइर कर दिजिए, I ओटा, अस्वाइर बरावर क् संख्या minus 1, अस्वाइर इंग बोथ साइड कर दिए, root हट गया, तब I ओटा, अस्वाइर बरावर हो गया, minus का 1, लेकिन हम लोग का सिलेवस में imaginary संख्या पर नहीं है, हम लोग का सिलेवस 9 10 का है, और 9 10 में imaginary नहीं, imaginary कहां से स्टार्ट होता है, 11 से, तहीं imaginary नमबर नहीं प और बर्ग करने के बाद, जैसे minus 3, हमें पता नहीं है कि काल्पनिक है कि imaginary है, इसे अस्वाइर कर दिजिए, तहा कितना हो गया, पलस का, पलस में आ गया न, और अस्वाइर करने के बाद, जो result पोजेटिम में आएगा, और रियल नमबर होगा, और अस्वाइर करने के बाद जो result नगेटिम में आएगा, क्या हो जाएगा, imaginary, जैसे आब बताईए कि minus का root 3, कल्पनिक संख्या है कि बास्तविक संख्या है, बास्तविक संख्या, पहले बर्ग कर दिजिए, बर्ग किये, तह माइनस के दो बार गुना करेंगे, तब पलस हो गया, root 3 का अस्वाइर कितन हो जाएगा, बास्तविक संख्या, real number आएगा, और real number को R से किसे सुचित करते हैं, R हो गया, IOTA, इसे सिर्फ याद रखना है, कि हम लोग imaginary को IOTA, इसे IOTA लिखना है, बहुत सारे IOTA हटा देते हैं, बाद में पढ़ने लगते हैं, लोटा, हाँ बहुत है ऐसा बहादूर बाद में कोप्चे में आते हैं, करते हैं, सर लोटा का मतलब क्या होता है, कि लोटा, फिर उबल कि IOTA से जो सुचित किये थे imaginary में, लोटा नहीं आये, क्या है, IOTA, किसी से भी याद रखना है, लेकिन कोई पूछे उस समय लोटा थारी पलेट का नाम नहीं रखना है, क्य इंटीजर के मतलब पुर्णा अंक, और डेसिमल का मतलब दसमलब, डेसिमल, दसमलब, जो पॉइंटों में हो, रियल नंबर दो पार्ट में बटिया एक इंटीजर और एक डेसिमल, इंटीजर के बारे में कुछ कल बताये थे, याद होगा, आ आ रहे हैं, पहले इंटीजर और डेसिमल समझिए, इसके बाद रेसिनल बता देंगे, रियल नंबर को इंटीजर और डेसिमल, उसे बोल सकत प्राकिर्तिक संख्या पुर्ण संख्या की नहीं करते हैं सब ही पुर्ण संख्या है की नहीं सभी पूर्णांक पूर्ण नहीं है क्योंकि पूर्ण जीरो और प्राकिर्तिक है और पूर्णांक में नगेटी भी है सभी पूर्ण संख्या नहीं है प्रंतु सभी पूर्ण संख्या पूर्णां संख्या है इसे दूसरा पेज पर हम लोग लेंगे real number और क्या है imaginary number और real imaginary को हम लोग बाट दिये है एक real number को बाटे decimal और integer यह real number है real number को दो पार्ट में हम लोग बाटे बास तभी संख्या एक decimal और एक क्या हो गया integer integer हो गया minus infinitive से लेकर के plus infinitive तर यह integer है पुर्नांग और एक हो गया आपको decimal decimal सबसे पहले पुर्नांग पर आए पुर्नांग को हम कहेंगे कि minus infinitive से लेकर के कहां तक है plus infinitive minus infinitive हो गया minus 3 minus 2 minus 1 0 फिर आगिया plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 dot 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 plus अनन तक यह हुआ integer minus infinitive से लेकर के कहां तक है plus infinitive तक integer हो गया और integer में देखिए पोजेटिव इंटीजर इसे कहते हैं हम लो पलस एक से लेकर के पलस इंफिनिटिव तक यह कौनसा इंटीजर हो गया पोजेटिव इंटीजर धनात्मक पुर्णांग संख्या और धनात्मक पुर्णांग संख्या को ही कहते हैं नेचुरल नंबर कौनसा नंबर बोलते हैं ने तक चल गए कहां से चले जीरो से अनन्त तक जीरो से अनन्त तक बाले को बोलते हैं नन नगेटीव इंटीजर इसे बोला जाता है नन नगेटीव इंटीजर नन नगेटीव इंटीजर का मतलब और रिनात्मक पुर्णांक पुर्णांक का मतलब रिनात्मक नहीं होना चाहिए चाहिए रिनात्मक नहीं होना चाहिए तर जीरो रिनात्मक है, नहीं, तर नन नगेटिव इंटीजर में जीरो भी सामिल रहेगा, इसे नन नगेटिव इंटीजर आर इनात्मक संख्या कहेंगे, और आर इनात्मक पुर्णांग संख्या ही कौन सा संख्या होता है, होल नंबर पुर्ण संख्या होता है पुर्ण संख्या जो प्राकिरतिक संख्या में क्या सामिल हो जाता है जीरो और जीरो से लेकर माइनस इंफिनिटिव यहां फिर से आ जाएए जीरो से लेकर के माइनस इंफिनिटिव तक के नंबर को हम कहेंगे non positive integer अधनात्मक पुर्णांग संख्या का मतलब उसे में धनात्मक और धनात्मक नहीं होगा तब 0 धनात्मक संख्या है नहीं, तब 0 आपको non positive में भी सामिल है और non negative में भी सामिल है जैसे लिखा हुआ चाहा प्लीजिये, जरूरी नहीं है कि उसी page में, दूसरा page में भी लिख सकते हैं, 0 से लेकर infinitive तक, इसे non-negative integer whole number पुर्णांग संख्या कहेंगे, और 0 से लेकर minus infinitive तक, non-positive integer और रिनातमा कुर्णांग संख्या कहेंगे, आप बताइए 0 के बारे में, 0 के बारे में बताए थे, धनातमा कुर्ण संख्या है कि रिनातमा कुर्णांग संख्या है, दोनों में कोई नहीं है, 0 नहीं तो धनातमा कुर्णांग संख्या है, नहीं तो रिनातमा कुर्णांग संख्या है, तब आप लिख दीजिए, नोट में करके बात को, अभी तक की समय लिखे थे, रेजगी में, कुछ- पढ़ने में, खुब users कर रहा है. अगर मों बेसे वोड़ है और रहले से अधिक है तो मारकर है जिसको जनकारी है उसका ठीक है नहीं तो आउट फीक है प्रहाने में भी अच्द्धा घंटी करना है एक से हों से नमBER कहां से स्टार्ट होगा ऑई से और इंटीर प्रजेक्टी मीं नोट और करके लिखाते से की नहीं लिखाय थे नहीं तो नहीं तो धनात्मक पुर्णांग संख्या जीरो नहीं तो धनात्मक पुर्णांग संख्या जीरो नहीं तो धनात्मक पुर्णांग संख्या जीरो नहीं तो धनात्मक पुर्णांग संख्या नहीं तो रिनात्मक पुर्णांग संख्या जीरो संख्या था इसमें जोगा और नर नागेटिब जीरो इस नाइडर फैसा संख्या तब शर्ण नबर का मतलब लिएक स स्टार्ट वगा कहीं भी निच्राइनबर हमें लिखना है तर दुन नेचुरल नमबर कौन्टिंग नमबर को कहेंगे प्रकृतिक संख्या को और प्रकृतिक शंख्या कहां से स्टार्ट होती है एक से एक दो तीन चार पांच आगे बढ़ता जाएगा छे साथ आठ नौ और पहले दस ऐसे लिखते थे क्योंकि 0 नहीं था ना तक अब 10 ऐसे नही ये क्या इसमें ओबान पॉइंट टू है नहीं है क्योंकि exact नंबर है पॉइंट वाला इसमें मान नहीं आएगा और natural नंबर के बाद एक कौंसा नंबर हो गया whole नंबर पर आजाए whole number whole नंबर का मतलब पुर्ण संख्या ना और पुर्ण संख्या कहां से start होती है पुर्ण संख्या 0 से start होगी, 0, 1, 2, 3, ऐसा ही बढ़ता चलेगा, कहां तक, अनंत, और integer है, जो 0 भी हो, positive भी हो, और negative, 3 हो आ जाए, उसी को integer कहते हैं, integer नंबर में, कहिएगा, integer जो आगिया सर, इसमें 0 भी होगा, positive भी होगा, और negative होगा, वही पुर्णांग संख्या है, 0, 0 से दाइं और चलेंगे, तब सब पलस में, पलस एक, पलस दो, पलस तीन, पलस चार, कहां तक चलता चलेगा, अनंत, इधर आगिये, तब माइनस एक, माइनस दो, माइनस थीन, डॉट, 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 माइनस, तब पुर्णांग संख्या को, negative और positive, पुर्ण संख्या को, आप यहां formula 2-3 हम लोग याद रखेंगे, एक प्राकिर्तीक संख्या का योग का फ्रॉट आप लोग का याद होगा, है याद, एन एंटु, एन पलस ओबन वाई, तू, आप याद है, प्राकिर्तीक संंख्या के ब्रगों का योग, घानों का योग, यह सब आपको यूज ह होगा आगे चल करके तो फ्राकिर्टिक शंख्या हो गिया ओल नंबर होगि एक होगिया टूर किसिमनोस टर्मिंटी टर्मिनेटिंग डेसिमल डेसिमल यह संखता नहीं है और यह जो आपको बड़ा वाला सरकल है एक और सरकल दिखाई देता हारा वाला ले लेते हैं लाल लाल पिलार लाल वाले यहां दिखाई देगा नहीं न एक और सरकल ले लेते हैं कौन सा कलर का लाल अपना अपना पसंद है जो आँ बोर पर लिखा गया है इस नवसे छोटा वाला कौन सा देखिए तो पिंग कौन सा नंबर है प्राकृतिक संख्या प्राकृतिक संख्या सबसे चोटा प्राकृतिक संख्या और यह जो दिखाई दिया हरा वाले यह हो गया होल नंबर कौन सा नंबर हो गया होल नंबर हरा से इसमें लिख देते हैं ही होल नंबर हो गया पुर्ण संख्या और जो सबसे बड़ा यह दिखाई दे रहा है यह कौन सा नंबर हो गया इंटीजर हो गया इंटीजर इंटीजर इंतीजर का मतलब पुर्नांग संख्या त् kas można bada vola प्रकृतिक संख्या है और मजले वाले है और सबसे छोटा वाले प्रकृतिक संख्या कि ओहां एक से प्रता होता था थोड़ा सा बढ़ा जीरो फोल नंबर होगया और नगेटीडि भी आ गया इंटीजर नमबर अगहां से आप लोग सम और ओल का ऐसा बना सकते हैं के सभी प्रकिर्टिक संख्या पुर्न संख्या जब के अभी कहेंगे प्रंतु सभी पुर्ण संख्या पूर्ण संख्या नहीं है सभी पुर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या आप लोग यहां ही से अंसर कर दिजिएगा यहां हम लिखेंगे कि सभी प्राकृतिक संख्या सबही प्राकृतिक संख्या पुर्ण संख्या हो सकती है पुर्ण संख्या हो सकती है फोल्स की ट्रू एफ और फोल्स है ट्रू है की फोल्स है सबही प्राकृतिक संख्या सबही प्राकृतिक संख्या पुर्णांग संख्या हो सकती है सही है की गलत है सही है, false और true का मतलब वह ही सही और गलत, अब आगलत, तीसरा पर चले आए, सब ही पुर्ण संख्या, सब ही पुर्ण संख्या, पुर्णांग संख्या हो सकती है, है, सही की गलत, सही है, सब सही है क्यों हो रहा है, गलत भी होना चाहिए न, आब गलत होगा, क्या, आब गलत स संख्या हो सकती है गलत हो गया ना ऐसा ही सब गलत करते चलिएगा अब पांचमा कुछ पुर्णांग संख्या प्राकृतिक संख्या हो सकती है अब एक और लिख दिए अगला कुछ पूर्ण संख्या कुछ पूर्ण संख्या कुछ पूर्ण संख्या पूर्ण संख्या हो सकती है पूर्ण संख्या हो सकती है हो सकती है सही है कि गलत है सही है और एस सातमा पॉइंट आ गिया सब ही पूर्णां संख्या सब ही पुर्णांग संख्या प्राकृतिक संख्या हो सकती है सही कि गलत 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 और अगला हो गया आठमा पॉइंट कि सब ही पुर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या हो सकती है सही है सही और गलत में 50-50 हैं आप लो और एक ninth number point लिख देते हैं कि सब ही पुर्नांग संख्या, सब ही पुर्नांग संख्या, पुर्न संख्या हो सकती है, पुर्न संख्या हो सकती है, यह total 9 point हम लोग लिखे हैं और यही भेन डायग्राम से अंसर करना है, चोटा वाले बड़ा वाले में तो already समाहित है, लेकिन हर पर जाकर बैट के भोजन खा लेगा नहीं कुछ लोग बैट पाएंगा और कुछ लोग देखेंगे कौन-कौन खा रहा है देखने वाले हैं और कुछ लोग क्या है खाने वाले अगर नेचुरल नंबर इंभाइट कि आप लोग सब परिवार इसको कौन सा कहते हैं जो सब चलाएं पूरा आराम से लेकर के जितना रेज की और रेज की का मतलब समझ में आगया ना है रेज की चेंज नोट सब पहुंचा और प्राकिर्तिक संख्या का घर पर छोटा जगह है ताई एक बार जाकर बैट पाएगा नहीं यहीं कह रहा है कि सब ही पुर्णांग जिए बाहर आएगा तो जिर्फ ऑजेटी बाला जाएगा सजाति यह अपना जातका हो जातका कास्ट वाले नहीं समझ अधर पोजेटी नंबर इसमें जाएगा गया इन्टीजर पूरा कार दिखाओ निमंतरन दिया है कि नहीं तो जीरो नहीं गया क्योंकि 0 का कार्ड नही से और स्भी पुर्ण संख्यांग प्राकिर्तिक यह हो सकी है कि तीन वोग्त शोड़ कर बाकी का वाकि सभी यह है सही है फिर से यहां ना उपर से सभी प्राकिर्तिक संख्या पुर्ण संख्या हो सकती है जितना पुर्ण संख्या है प्राकिर्तिक संख्या पुर्ण संख्या में समाहित है क्योंकि जीरो से भी और एक से भी सत है सभी प्राकिर्तिक संख्या पुर्णांग संख्या भी है सही ह और negative को छोड़ कर, कुछ पुर्णांग संख्या, पुर्ण संख्या हो सकती है, एस, negative भाले को छोड़ कर, बाकी सब ही कितना number तक सही है, एक से लेकर छे तक सही है, बाकी तीन गलत है, ऐसे statement conclusion का सवाल देगा, तो उसे clear रहेगा, तो आराम पास किये है, एस विकार है न की छाप करके, बिना लिखे पास होगा क्या है, आप ही लोग जैसा intelligent student रहता है, कि करता एक टम बंब किया बंब ले जा करके, आराम से धमका करके पास हो जाता, नहीं एक टम बंब आता है, आया पहले, master पहले आता है, और उसे ड्राने के लिए, कि जो रखा है, उदे दो, एक बार आया आने वाला है, चेकिन दीजिए, निकाल कर गद्या, ले जाओ, फिर कहा कहा से निकाल कर गदे देता हूँ, ले जाने के लिए, फिर last में कहा कि अब मजी state आने वाला है, रखा कोई पास है, है, दोनों हाथ उठा दो, कोप्षा वाले, अगला नमबर, नेचुरल नमबर का क्या निकालना है, योग, नेचुरल नमबर का योग, तो सम आउफ एन नेचुरल नमबर का मतलब, एक पलस, दो पलस, तीन पलस, चार पलस, पांच पलस, डॉट, डॉट, डॉ इसे हम कहेंगे एन प्राकृतिक संख्याओं का योग, एन प्राकृतिक संख्या का योग हो गया, दूसरा अस्क्वाइर पर आजाईए, एक के अस्क्वाइर पलस दो के अस्क्वाइर पलस तीन के अस्क्वाइर, ऐसा डॉट डॉट कहां तो चला, एन इस्क्वाइर चला, त बर्गों का योग, और एक घहन का योग, क्यूब, अगला तिसरा पॉइंट, अभी क्यूब पर लेंगे, एक का क्यूब, पलस दो का क्यूब, पलस तीन का क्यूब, ऐसे डॉट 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 कहां तक चला है, एन के क्यूब में, इसे हम लोग लिखेंगे, एन इंटु एन प्राकृतिक संख्या के योग के अस्क्वाइर यह हो गया एन प्राकृतिक संख्या के घानों का योग जिनरल कंपर्टीशन में आये हैं तब इसे में तीन चीज का महुत पूर्म रखना है जो कैलिकुलेशन फस्ट हो एक से तीस तक का पहाड़ा याद रखना है टेबल आपका सवाल रहता है और टेबल हमें एंगली से अच्छा हिंदी में ही याद रखेगा ऐसा नहीं कि ठर्टीन थिरीजा इतना हुआ थर्टीन यह सब थिरीजा और फोर्जा हटा देना याद रखना है तेरा तियां उन्चालेश कोई थिरीजा और फोर्जा नहीं होगा यहां आये सब यहां होगा और हिंदी में टेबल हिंदी में याद रखेगा सीबी एसी वाले भी परकोसिस करना है कि 26 गुणा 9 कितना हो गया किसका याद था यहां टेबल 26 नमे 234 नहीं 26 नमे 234 234 एक सवाल इस पर ले बना दीजेगा लिख दीजे पर्थम 21 पूर्ण संख्या का योग ग्याद करें पर्थम 21 पूर्ण संख्या का योग ग्याद करें पर्थम 21 पूर्ण संख्या का योग निकालना है पर्थम 21 पूर्ण संख्या का योग निकालना है पर्थम 21 पूर्ण संख्या का योग तब एन इंटू एन पला सोबान भाई 2 ऑनलाइन को पहले देखने दीजे कितना अंस करिए 210 210 आ रहा है देखिए कैसे कैसे अंसर आएगा 231 सब आपना 121 भी आया है 121 देखिए न कैसे कैसे सब लोग है अभी बस यहीं तिनों 231 इसमें को दिकत था कितना नंबर का निकालना था एक इसका एन का माने कीस दे दिये ता एकीस और एक कितना हो गया और बटे में कितना हो गया जो तकट गया 1111 में कैसे गुना कर दिये जो सोक अगतिस आया था ना दोसौ एकतिस वाले विल्कूल गलत है लोसौ एकतिस वाले विल्कूल गलत बिल्कूल सही नहीं दो सो जोऑ से कॉनसा कर दें लोग हो गया 500 परसेंट कितना परसेंट क्योंकि सवाल आप लोग पढ़े हैं कहा गया पर्थम 20 पूर्न संख्या प्राकिर्तिक नहीं और संख्या कहां से स्टाइट होता है तक कॉंटिंग कहा तक जाएगा 20 तक जाएगा अगर पर्थम तीन पूर्ण संख्या लिखना है तहां कि पर्थम तीन पूर्ण संख्या तक नहीं जाना है जीरो एक और क्योंकि कॉंटिंग जीरो से हो गया तब बास्तविक में से एक संख्या कम जाएगा नेचुरल नंबर एक से लेकर बीस तकी संख्या का योग, एन इंटू, एन पलस बन भाई, अब कितना आया, 210, एन का मान बीस दिये, बीस और एक कैस बटे, कट गया, कितना आ गया, 210 आया था किसी किसी को, ऐसा नहीं, असान ही सवाल गलत होता है, और ज्यादा तर ओ सवाल गलत हो जाता है, जो तो गलत हो ही नहीं सकता है, तो सर पढ़ाये हैं, और जो पढ़ाये हैं, वही गलत होगा, इसलिए ज्यादा ओवर कॉंटिडेंस में नहीं रहना है, उसे एक बार देखना है कि क्या कहा गया, है पूर्ण, लेकिन बना दिया किस पार, प्राकिर्तिक पर, पूर्ण संख्या जीरो से और प्राकिर्तिक संख्या किसे से स्टार्ट होता है, प्राकिर्तिक संख्या एक से स्टार्ट होता है, अब हेडिंग डालिए, हम लोग का डेसिमल थोड़ा सा समझ लेते हैं, डेसिमल, डेसिमल समझते हैं, कि इसी को सम और बिसम करतें, डेसिमल छोड़ दीजिए सम संख्या किसे कहते हैं है पता डिवी जीवल भाई और नोट डिवी जीवल भाई टू और नमबर जो संख्या पुंता दो से विभाजित हो उसे सम संख्या कहेंगे और जो संख्या दो से पुंता विभाजित नहीं हो उसे विसम संख्या कहेंगे आप सबसे पहले बताए कि को सम संख्या कहेंगे कि भी सम संख्या कि है कैसे कि धोसर भी भाजित रोन कहता है मैं है से गतिता है बाशनी हुट होना है इक प्यूंट में आए इंटिजर होना Alors while in बहने इसे अमगैंगे और जिपना बहुनां नगया झालाजित हैं जिसमे में भाग लगा और। नहीं कुछ — सिसत फ़ल तब इसे भाग पर कहेंगा हैए और भाग पल। इंटीजर का कुसे हम कहेंगे बिशम संख्य और नंबर सब्सक्राइब बताएश चे चैहां मामला भसता 0 के बारे में, 0 बताइए कि 0 आपको positive integer, negative integer में समझ लिये थे, क्या है, उदासीन, नहीं positive और नहीं, 0 odd number है कि even integer है, odd integer कि even integer, even, क्यों, क्यों कि 2 से कट रहा है, कट रहा है, 2 से, 0 में किसी भी संख्या से भाग देते हैं, तो 0 आता है, लेकिन संख्या में 0 से भाग देंगे, तो infinitive होगा, और 0 में 0 से भाग देंगे, आप परिभासित, undefine, undefine हुआ, और ये दोनों number कोई define नहीं हुआ है, अनंत ही undefine है, और undefine ही क्या है, अनंत का मतलब कुछ नहीं, अनंत का मतलब, अई संख्या नहीं है, ये आपको सब्द अनंत तक चले जाओ, अनंत कोई संख्य संख्या नहीं है, undefine का मतलब जिसे हम परिभासित नहीं कर सकते हैं, तो 2 में 0 से भाग दिये, कट गया, चाट गया, कितना बार में, अचा, 0 बार में, तो इसे हम क्या कहेंगे, सम पुर्नांग संख्या, सम पुर्नांग संख्या, ना, फिर बदलना नहीं है, ये 0 में 3 से भाग दिये, 0 बार में, 0 में 5 से भाग दिये, कट गया, 0 बार में, 0 में 7 से भाग दिये, कट गया, 0 बार में, अब बताए, सम संख्या कहेंगे, कि बी सम संख्या कहेंगे, सम और बी संख्या, नहीं, अभी भी हम कहेंगे, कि सम संख्या ही है, क्योंकि ये नहीं कहा कि संख्या की संख्या नहीं कच रहा हूं कि जो सिर्फ दो से भी हजित हो नहीं लेकिन वे संख्या दोसे आवस भी भाजित हो और देथ्व जोगा उसे कौनसा संख्या 카i सम संख्या कहेंगे अर्थार्थ 0 एक कैसी संख्या है सम पुर्णांग संख्या इभेन इंटीजर इभेन इंटीजर चाह पुर्णांग का मतलब सम संख्या जाएं और सम पूर्णांग संख्या नहीं सम पूर्णांग संख्या नहीं शॉट नहीं और अगर countable नहीं कहेगा ता minus infinitive और इधर क्या हो जाएगा पलस infinitive तो 0 एक कैसी संख्या है सम पूर्णांग संख्या सम संख्या नहीं सम पूर्णांग संख्या अब भी सम में आ जाएए बी सम कहां से start करें लिटेन रहेजह तब एक से होगा ना एक एक के बाद तीन के बाद पांच के बाद साथ के बाद ौcm के बाद आगे बढ़ता चलेगा two-eight minus ओबन दूगना मेंसे ए घटा देंगे अब यहां से घडते करमरे में हमारा हर यह तो न mashवतनागरोटार माइनस का 3 आज आएगा माइनस 5 डौट डौट माइनस का 2N-1 तो 0 एक सम पुर्णांग संख्या इभेन इंटीजर नंबर है क्यों क्योंकि 2 से पुन्ता विभाजित है यही सिर्फ डिफिनिशन का फिर है कि 0 2 से पुन्ता विभाजित है ऐसे बहुत सारा पूरूड करने का त सात्मक पुर्णांग में देखे अब जीरो के बारे में सम और भी सम में देख रहे हैं लिखाया जाए लिख दीजिए जीरो एक सम पुर्णांग संख्या है जीरो एक सम पुर्णांग संख्या जीरो एक सम पुर्णांग संख्या जीरो एक सम पुर्णांग अच्छा आपक जीरो सबसे छोटा थोड़ी है सबसे छोटा सम पूर्ण संख्या बात को समझे कह रहे हैं जो सबसे छोटा सम पूर्ण संख्या तब जीरो क्योंकि जीरो के बाद आगे हैं ही नहीं लेकिन सबसे छोटा सम पूर्णांग कहा दिया नहीं गयात करेंगे माइनस में चला जाता ह नोट में 0 में करके लिख दिये थे ना, 0 एक सम पुर्णांग का संख्या है, 0 is an even integer, 0 एक सम पुर्णांग संख्या है, आज यहीं रहने देते हैं, विसेस है, और जिस सब जितना लिखाया गया है, वो कल कंठास याद रहा है,